हेलो दोस्तों, आज की हमारी कहानी का नाम है रेहान का सवाल। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि क्या सवाल है रेहान का और किससे पूछता है वो सवाल। हमें अपने से बड़ों को हमेशा आप कहकर बोलना चाहिए। पापा हमेशा रेहान को यही समझाते रहते, मगर वह समझ नहीं पाता कि किसको आप बोलना है और किसको तुम। वह अपने मम्मी पापा से भी आप करके बात नहीं करता था। वह हमेशा सोचता रहता कि मम्मी पापा से वह आप कहकर बात करेगा तो ऐसा लगेगा कि वे दूर के किसी रिश्तेदार से बात कर रहा है। एक बार की बात है, रेहान के घर के दरवाजे पर एक बुजुर्ग खड़े थे। वह अगरबत्ती बेच रहे थे। वह पापा से पूछ रहे थे, क्या आप अगरबत्ती खरीदेंगे? बच्चों, क्या आप जानते हैं अगरबत्ती क्या होती है? कमेंट कर कर बताइए। फिर पापा ने कहा, हमें अगरबत्ती नहीं चाहिए, तुम कहीं और जाकर अपनी अगरबत्ती बेचो। रेहान को यह बात समझ में नहीं आई कि बुजुर्ग तो पापा से उम्र में बड़े हैं, फिर उन्होंने उनसे आप कहकर बात क्यों नहीं की? तो दोस्तों आप ही बताओ कि हमें किससे आप कहकर बात करनी चाहिए और किससे तुम कहकर बात करनी चाहिए। रेहान का कंफ्यूजन सही था ना? क्या हमें किसी की अमीरी और गरीबी देखकर उससे आप या तुम कहना चाहिए? अगर ऐसा है तो आप कमेंट करके बताइए, और अगर नहीं तो फिर हमें किससे आप और किससे तुम कहना चाहिए? प्लीज़ कमेंट करके बताइए।